तो जय हिंद एवरीवन, मेरा नाम है जतीन और स्वागत है आपका Geo Affairs में। हाल ही में china को एक और बड़ा लॉस हुआ है। अभी ऑफिशियल हो गया है कि china के dream project Belt And Road initiative से Italy ने पुल आउट कर लिया है। आप ये देख सकते हो, हिंदुस्तान टाइम्स का आर्टिकल है, Italy tells China it's leaving Belt And Road initiative. लेकिन ऐसा क्या है कि china के इस ड्रीम प्रोजेक्ट से Italy ने पुल आउट कर लिया है, जबकि bri को china ने 2013 में स्टार्ट किया था, उसके बाद से अब तक 100 से ज़्यादा देशों ने china के इस प्रोजेक्ट को साइन किया है। लेकिन Italy के साथ प्रॉब्लम ये थी कि Italy है जी सेवन का मेंबर, और जी सेवन में कौन-कौन से देश आते हैं? Canada, France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, ये है जी सेवन के मेंबर। और 2024 में Italy होस्ट करेगा जी सेवन समिट को। इन जी सेवन देशों का bri को काउंटर करने का प्लान ये है कि ये क्या करेंगे कि 2027 तक 600 बिलियन डॉलर इन्वेस्टमेंट करेंगे। और ये 600 बिलियन डॉलर किस में इन्वेस्ट करेंगे? Sustainable and quality infrastructure project में। और इसमें ये इंडिया को भी इंक्लूड करेंगे। लेकिन ये आपको भी पता होना चाहिए कि इंडिया जी सेवन का पार्ट नहीं है। और इस बात को आप भी समझोगे कि bri को ज्वाइन करने वाला Italy अकेला ऐसा पश्चिमी देश था जिसने china के bri प्रोजेक्ट को साइन किया था। और ये सच भी है कि bri को ज़्यादातर ज्वाइन किया है एशिया के देशों ने, और ज़्यादा से ज़्यादा ये फैल रखा है टर्की तक। उसके आगे bri को किसी ने साइन नहीं किया है। लेकिन Italy अकेला ही ऐसा देश था जिसने इसे ज्वाइन किया था। 2019 में इन्होंने इसे ज्वाइन किया और 2024 में इसे छोड़ दिया। और देखो, जब Italy ने इसे ज्वाइन किया था तो इन्होंने उम्मीद की थी कि इनके यहाँ बहुत सारी इन्वेस्टमेंट आएगी, बिलियंस ऑफ डॉलर का ट्रेड इनके यहाँ होगा। लेकिन हुआ क्या कि china के साथ इनका ट्रेड डेफिसिट बहुत ज़्यादा बढ़ गया। एक एग्जाम्पल से मैं आपको समझाता हूँ। चीन को Italy का पिछले साल का जो एक्सपोर्ट था ये था 16.4 बिलियन यूरो, यानी लगभग 17 बिलियन डॉलर के आसपास। और इसी के उल्टा 2019 से अब तक यानी 2023 तक china का एक्सपोर्ट 31 बिलियन डॉलर से सीधा 57 बिलियन डॉलर पहुंच गया। अब इससे नुकसान किसको हो रहा है ये साफ दिख रहा है कि Italy लॉस में चल रहा था। और जब से जॉर्जिया मेलोनी Italy की प्राइम मिनिस्टर बनी है, इन्होंने बहुत बार ये बात कही है कि ये bri से पुल आउट करने पर विचार कर रही है। लेकिन जब china से इसके बारे में पूछा जाता था तो वो बस एक ही बात कहते थे कि इससे Italy को कोई फ़ायदा नहीं होगा, बल्कि वो लॉस ही में जाएगा। और Italy के साथ वाले जो देश हैं जैसे फ्रांस, जर्मनी, ये bri का पार्ट नहीं है, लेकिन इन्होंने Italy से ज़्यादा china को एक्सपोर्ट किया है। और देखो, हर देश चाहता है कि उसका एक्सपोर्ट दूसरे देशों में ज़्यादा से ज़्यादा हो। तो अब देखना होगा कि Italy के इस स्टेप से china और Italy के रिलेशन में कोई असर दिखेगा या नहीं दिखेगा। और आप क्या सोचते हैं china के bri प्रोजेक्ट के बारे में? कमेंट बॉक्स में अपना ओपिनियन ज़रूर दीजिएगा। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।